StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello students, welcome to StudyIQ IAS। मेरा नाम है करण सरदाना। स्टूडेंट्स, मैंने रिसेंटली क्वांट की एक सीरीज स्टार्ट की है इसी चैनल पे। सो आज हम उसी के अंदर आगे बढ़ते हुए percentage topic for RBI grade B के high level new pattern question देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं सीरीज। <clears throat> इस सीरीज के अंदर मैंने आपको स्ट्रैटेजी वीडियो भी बताया है और कई सारे टॉपिक्स मैंने यहाँ पे वीडियोस में कराए हैं। आगे भी हम बहुत सारे टॉपिक्स के बेसिक्स और हाई लेवल न्यू पैटर्न के क्वेश्चन करेंगे। आप पुरानी वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। स्टूडेंट्स, अभी पूरे चार साल में ऐसा मौका आता है कि लीप ईयर आता है, तो 29 फेब लीप ईयर है, आप जानते हैं एक दिन एक्स्ट्रा होता है फेब में चार साल बाद। तो we have a very special sale जो चार साल में एक बार आती है, लीप ईयर सेल। इसमें आपको सबसे ज़्यादा discount मिलता है। तो कूपन कोड यूज़ करिएगा KSLIVE। किसी भी कोर्स में अगर आप ज्वाइन करते हैं आपको Maximum discount मिलेगा इस study iq प्लेटफॉर्म पे। And students, RBI grade B की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इसका नया लाइव बैच स्टार्ट हो गया है, बैच टू, और ये आपको मिल रहा है सिर्फ फाइव फोर डबल नाइन में। इस कूपन कोड के साथ अगर आप करेंगे तो मेरी गाइडेंस भी आपको यहाँ पे मिलेगी। एंड स्टूडेंट, इसमें जो क्लासेस हैं वो नाइन्थ मार्च से शुरू हो रही हैं और दो बजे का ये बैच है। दो से पाँच आपकी रेगुलर क्लास होंगी इसमें, तो जल्दी से इसे ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आप आने वाला RBI grade B क्रैक कर पाएं विद बेस्ट गाइडेंस। चलिए आगे देखते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे परसेंटेज का। हंस और भास्कर की जो सैलरी है वो मिला के जॉइंटली आपको दिया हुआ है टेन थाउजेंड। यहाँ पे जो हमें सैलरी दिया हुआ है वो टेन थाउजेंड दिया हुआ है, राइट। चलिए आगे क्या दिया हुआ है और देखते हैं। They spend the same amount, दोनों मिला के खर्चा भी सेम करते हैं। और क्या दिया हुआ है, उनकी जो सेविंग है उसका रेशो हमें दिया हुआ है सिक्स बाय वन। तो ये बेसिकली अगर आप देखें यहाँ पे किसके ऊपर क्वेश्चन है, इनकम, एक्सपेंस और सेविंग में। आप जानते हैं इनकम इज इक्वल टू होता है एक्सपेंस प्लस सेविंग, उसी फॉर्मूले पे क्वेश्चन है, पर थोड़ा सा घुमा फिरा के दिया है। दोनों की मिला के जो इनकम है वो टेन थाउजेंड है, हमें नहीं पता कितनी किसकी है, वो निकालनी है। हंस की सैलरी बताओ, ठीक है। दोनों खर्चा सेम करते हैं और आपको दिया हुआ है सेविंग का रेशो उनकी सिक्स बाय वन है। पूछा यह है कि हंस की सैलरी क्या हो सकती है, which can be, मतलब हो सकता है यहाँ मल्टीपल आंसर हो, तो ऐसे क्वेश्चंस कई बार आते हैं जिसमें पॉसिबल आंसर बहुत ज्यादा होते हैं, ऐसा हो सकता है। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं कैसे करें। सबसे पहले यहाँ पे दो लोग हैं, एक हंस है और एक भास्कर है। यहाँ पे बात चल रही है उनकी इनकम की।
दोनों की इनकम मिला के टेन थाउजेंड है। मैं क्या करता हूं, पहले की इनकम x मान लेता हूं, दूसरे की हो जाएगी टेन थाउजेंड माइनस एक्स, ठीक है। दोनों का एक्सपेंस जो है वो इक्वल था, तो ये मैं क्या मान लेता हूं, y एंड y, ठीक है। अब सेविंग क्या है, सेविंग कैसे निकलती है आप सब जानते हैं, अगर आप इनकम में से एक्सपेंस को माइनस कर देते हैं तो पहले वाले की क्या आ जाएगी, x माइनस वाई, दूसरे की क्या आएगी, this minus this, income minus expense, दूसरे की आएगी टेन थाउजेंड माइनस एक्स और माइनस वाई। अब ये जो रेशो है सेविंग का, ये आपको सिक्स बाय वन दिया हुआ है। यहां से आपको एक्स और वाई में एक रिलेशन मिल जाएगा जिसका यूज करके शायद हम आंसर निकाल पाएंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इसको उधर ले जाके सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो मुझे क्या रिजल्ट मिला, x minus y is equal to six into ten thousand minus x minus y, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मिला मुझे, x minus y is equal to sixty thousand, six की इधर सबसे मल्टीप्लाई करिए, सिक्स एक्स सिक्स वाई, ये सिक्स इधर जाके ऐड हो गया तो ये सेवन एक्स हो गया, ये माइनस सिक्स एक्स इधर आके ऐड हो गया तो ये माइनस फाइव वाई हो गया, is equal to sixty thousand. मतलब आपको एक्स और वाई की जो भी वैल्यू मिले जो इसे सेटिस्फाई करती हो वो आंसर हो सकते हैं। मतलब इसके आंसर मल्टीपल पॉसिबल हो सकते हैं, क्योंकि ये इक्वेशन एक है लेकिन वेरिएबल दो हैं, कुछ और तो हमारे पास है नहीं, राइट। इसका मतलब कोई भी x और y की वैल्यू जहां पे ये पुट करके इतना आ रहा हो वो बहुत सारे आंसर पॉसिबल हो सकते हैं। तो हमें ये क्वेश्चन ऑप्शन से ही करना पड़ेगा, क्योंकि उसने बोला यही है कि इनमें से क्या-क्या पॉसिबल हो सकता है, मे बी एक हो, मे बी एक से ज्यादा हो। पर यहाँ एक से ज्यादा का तो ऑप्शन नहीं दिया कि one and two, two and three, तो कोई एक ही होगा इनमें से, राइट। तो पहले देखते हैं टू थाउजेंड अगर हम हंस की, हंस की सैलरी ले लें, मतलब हंस की सैलरी हमने क्या मानी थी, एक्स। तो अगर हम एक्स को टू के लेके चलें, निकालते हैं कि उससे वाई कितना आएगा, तो ये देखिए seven into two fourteen thousand, fourteen thousand में से कुछ कम करो तो सिक्सटी थाउजेंड थोड़ी आ सकता है, तो ये तो माइनस में बात चली गई, ये गलत है। अगर यहाँ पे मैं थ्री थाउजेंड लूँ, seven into three twenty one, twenty one thousand, sorry यहाँ पे मैंने एक गलती करी, ये जो माइनस है ये इधर आके प्लस आएगा, सॉरी प्लस है। अब पुट करके देखते हैं, x का जो वैल्यू है वो टू थाउजेंड है, तो सेवन इंटू टू ये हो गया फोर्टीन थाउजेंड, प्लस फाइव वाई का जो वैल्यू है वो है सिक्सटी थाउजेंड, तो सिक्सटी थाउजेंड में से फोर्टीन थाउजेंड जाएगा तो माइनस होके एक वैल्यू आ जाएगी।
राइट। तो ये 60 में से 14 माइनस करिए, आपको मिल रहा है, अ, 46,000 शायद। और इसको अगर आप 5 से डिवाइड करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। 60,000 में से सेवन टू ज़ा फोर्टीन थाउजेंड माइनस करिए तो वैल्यू आ गई। अब ये जो वैल्यू आई है इसको 5 से डिवाइड कर दीजिए, 5 से 10 2 पे कैंसिल कर दीजिए तो ये इसका डबल आ गया 9200। क्या ये पॉसिबल है? देखिए एक्स 2000, वाई आया 9200, एक्स क्या था इनकम और वाई क्या था उसका एक्सपेंस। मतलब किसी भी केस में एक्सपेंस तो ज़्यादा नहीं होना चाहिए ना, तो ये वाला ऑप्शन नहीं चलेगा। तो जैसे मैंने एक ऑप्शन पुट किया, आप सारे ऑप्शन पुट करके देखेंगे ये सारे ही सेट नहीं होंगे, सिर्फ ये लास्ट वाला होगा, ये आंसर होगा जब आप एक एक करके पुट करेंगे। जब ये सेवन इंटू सिक्स करेंगे तो ये 42,000 आएगा। 60 में से 42 माइनस करेंगे तो 5y की वैल्यू 18,000 आएगी और y का वैल्यू आएगा 3600। जब इनकम 6000 है तो खर्चा 3600 हो सकता है ना, तो ये वाला ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा। That will be my answer. I hope आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या है? A distributes 10%, 18% and 22% of his salary into his three children who spend 15, 24 and 10% of the amount respectively. तो ये तीनों, ये ब-, ए जो है अपने तीनों बे-, बेटों को कुछ पैसा देता है, कुछ बच्चों को, तीन बच्चों को, और वो कुछ परसेंट उसमें से खर्चा कर देते हैं। आगे क्या दिया हुआ है? The difference between the amount left with A and all his children is 8020। अब ए ने कुछ पैसा बच्चों को दिया, उसके पास जो बचा, और उन तीनों ने भी अपना अपना कुछ खर्चा कर दिया, उनके पास जो बचा उसका जो डिफरेंस है वो 8020 है। आपको ए की सैलरी बतानी है शुरू में कितनी थी, राइट। तो मान लेते हैं कि ए के पास शुरू में जो था वो 100x था। अब इसके मान लेते हैं तीन बच्चे हैं बी सी डी, जिसको 10, 18 और 22% दिया है, तो इसका 10% 10 हो गया, 18% 18 हो गया, और थर्ड वाला हो गया 22%। इन तीनों को अगर आप ऐड करें तो 50x आता है। अगर ए ने 50x दे दिया तो ए के पास कितना लेफ्ट बचा अगर मैं देखूं तो 50x, ठीक है। अब इन तीनों को इतना मिला है, ये भी स्पेंड करते हैं, कितना करते हैं दिया हुआ है, 15%, 24% और 10% रिस्पेक्टिवली। तो निकालते हैं इन्होंने कितना खर्चा कर दिया। 15% ऑफ 10x would be 1.5x, 24% अगर आप इसका निकालेंगे 4.32x, 22 इंटू 10% निकालेंगे तो 2.2x। इसे आप ऐड कर दीजिए, इसे आप ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा 8.02x। इतना इन तीनों ने मिला के खर्चा कर दिया। इन तीनों के पास थे कितने टोटल, 50x। 50x में से इतना खर्चा कर दिया तो इन तीनों के पास अगर मैं बोलूं कितना बचा, 50x माइनस दिस। सिंपल है। अब आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि जो ए के पास बचा और जो इन तीनों के पास बचा उसका डिफरेंस दे रखा है। तो आपको इनका डिफरेंस देखना है। डिफरेंस में 50x 50x जो है वो तो कैंसिल हो जाएगा, तो डिफरेंस तो सिर्फ इसी चीज का है ना, यानी कि यही वैल्यू आपको दे रखी है 8.02x is equal to 8020। यहां से मुझे x का वैल्यू मिल जाएगा। ये 8 है, ये 8000 है, तो x का वैल्यू आ गया 1000। ठीक है, आपको क्या निकालना था, ए की कुल सैलरी कितनी थी, वो 100x थी, तो अभी इसको 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका कुल आंसर आ गया 1 लाख रुपए जो ए के पास थे। समझ रहे हो, क्वेश्चन को थोड़ा सा बस यहाँ पे लेंदी बनाया जाता है जिससे आपकी कैलकुलेशन थोड़ी मुश्किल हो जाती है। ऐसा ही एक और क्वेश्चन करते हैं अगला। ए एंड बी ये दोनों मार्केट में जाते हैं with money in the ratio 4 and 5 respectively. अब ए क्या करता, ए क्या करता है, A spent 20% on cloth, 25% on food, और वो डोनेट करता है 520 रुपीज टू द चैरिटी। पर बी क्या करता है, बी 40% क्लोथ में देता है, 40% बाकी का फूड में देता है, और ये भी 280 का चैरिटी करता है। ठीक है, अब दोनों ने सेम पैसा बचाया और ये पैसा वो आगे सेविंग दोनों सी को दे देते हैं। आगे से आगे बढ़ता जा रहा है क्वेश्चन। ठीक है, इन्होंने कुछ खर्चा किया, कुछ चैरिटी को दिया, जो बच गया वो सी को दे दिया। सी बंदा क्या करता है, सी इन्वेस्ट कर देता है ये पैसा 10% पे, लेकिन ये कंपाउंडेड पे रखता है और वो ईयरली भी नहीं चढ़ाता, हाफ ईयरली पे चढ़ाता है। कितने टाइम के लिए, फॉर 1 ईयर। 1 ईयर में हाफ ईयरली कंपाउंडेड। तो कितना इंटरेस्ट इसको मिलेगा सी को, That's it, ये क्वेश्चन है। चलिए देखिए, आपको शुरू में जो पता था इनका पैसा था फोर रेशो फाइव में, कुछ ये खर्चा करते हैं तो खर्चा माइनस करके निकालते हैं सेविंग कितनी है, और सेविंग इक्वल है वो निकल जाएगी तो सी को कितना मिला वो पता चल जाएगा, और वो पैसा आगे टेन परसेंट पर एनम पे कंपाउंड इंटरेस्ट पे हाफ ईयरली में इसने दिया है। चलिए पता करते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले ए और बी का जो पैसा था शुरू में वो फोर और फाइव की रेशो में था, <coughs> सॉरी, तो इसे हम क्या ले लेते हैं फोर एक्स और इसे हम क्या ले लेते हैं फाइव एक्स। ठीक है, अब पहले वाला जो है वो बीस परसेंट खर्चा कर देता है, किस पे, क्लोथ पे, और ट्वेंटी फाइव किस पे खर्चा कर देता है, फूड पे। अगर आप टोटल देखो तो ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव, फोर्टी फाइव परसेंट खर्चा हो गया। अगर ये खर्चा हो गया तो हंड्रेड में से कितना बचा बाकी का फिफ्टी फाइव, मतलब जो शुरू में था उसका फिफ्टी फाइव परसेंट बचा होगा। और अब इसमें से वो फाइव ट्वेंटी रुपीज चैरिटी में भी देता है तो वो माइनस कर देते हैं क्योंकि वो रुपीज में परसेंटेज तो है नहीं। सेम ऐसे ही अगले वाला बी क्या करता है, फोर्टी परसेंट तो वो क्लोथ में देता है, ठीक है, और वो फोर्टी परसेंट जो है रेस्ट का फूड में देता है। तो अगर फोर्टी दे दिया तो बचा सिक्सटी। अब सिक्सटी का फोर्टी परसेंट अगर आप निकालोगे तो वो ट्वेंटी फोर परसेंट आएगा। मतलब पहले इतना दिया फिर इतना दिया, दोनों मिला के सिक्सटी फोर परसेंट उसने दे दिया। अगर सिक्सटी फोर परसेंट खर्चा कर दिया तो बाकी कितना रह गया, थर्टी सिक्स परसेंट, हंड्रेड में से माइनस कर दिया। देखो इसमें ना रिमेनिंग लिखा था, रेस्ट का आगे दिया था फोर्टी, तो पहले हो गया फोर्टी माइनस सिक्सटी रह गया, इस रेस्ट का फोर्टी तो वो ट्वेंटी फोर आया, ट्वेंटी फोर और फोर्टी मिला के सिक्सटी फोर आया, बाकी कितना बचा थर्टी सिक्स परसेंट। और इसमें से भी वो चैरिटी देता है टू एटी, टू एटी आप इसमें से क्या करेंगे, माइनस करेंगे। ठीक है, अब क्या कह रहा है कि जो दोनों का दोनों का जो सेविंग है, ये सेविंग ही तो निकली है, ये इक्वल है, इक्वल पुट करते ही एक्स आ जाएगा। सॉल्व करते हैं, इन दोनों को इक्वल पुट कर देते हैं, ये ए का सेविंग है, ये बी का सेविंग है। ठीक है, पुट करिए, फोर एक्स इंटू this करेंगे तो टू पॉइंट टू एक्स आएगा, माइनस फाइव ट्वेंटी, फाइव का थर्टी सिक्स परसेंट निकालेंगे तो वन पॉइंट एट एक्स आएगा, और one point eight two point two minus होगा तो पॉइंट फोर एक्स आएगा। ये फाइव ट्वेंटी उधर जाके प्लस होगा तो फाइव ट्वेंटी माइनस टू एटी आपका टू फोर्टी आ गया। अब यहाँ से x का वैल्यू आपको मिल जाएगा two forty upon point four. Point four जो होता है वो होता है टू बाय फाइव। इसे आप देखिए कैंसिल करिए, one twenty, one twenty into five आ गया सिक्स हंड्रेड।
एक्स सिक्स हंड्रेड आया, लेकिन इसने दोनों को मिला के आगे सी को जो दिया था वो सेविंग दिया था, तो हमें तो सेविंग निकालने से मतलब है। तो ये ए का सेविंग है और ये बी का सेविंग है, इन दोनों का टोटल चाहिए हमें जो आगे दिया गया। तो इन दोनों का टोटल निकालते हैं, इसके अंदर ये ऐड करिए फोर एक्स और ये वाला कांस्टेंट भी ऐड करिए एट हंड्रेड। तो ये है जो सी को मिला इन दोनों का सेविंग। यहाँ पे आप सीधा एक्स की वैल्यू पुट कर दीजिए, four into six hundred minus eight hundred. तो ये twenty four hundred minus eight hundred अगर आप करेंगे, ट्वेंटी फोर में से एट, तो ये सिक्सटीन हंड्रेड आ जाएगा जो सी को मिला है। यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि दोनों की मिला के जो सेविंग आई है that is six, sixteen hundred जो इसने सी को दी। अब ये सोलह सौ रुपये, सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज, ये आगे कंपाउंड इंटरेस्ट में हाफ ईयरली पे चढ़ाता है टेन परसेंट पर एनम पे, but for one year. One year का मतलब क्या है, अगर हाफ ईयरली चढ़ा रहे हो तो दो बार लगेगा, यानी कि ये टेन इकट्ठा नहीं लगेगा, ये आधा आधा करके लगेगा, पाँच पाँच करके लगेगा। तो आप पहले सिक्सटीन हंड्रेड को फाइव परसेंट पे चढ़ाएंगे, फिर जो अमाउंट आएगा उसको आगे फाइव परसेंट पे चढ़ाएंगे। कंपाउंड में यही होता है। तो पहले इसका फाइव परसेंट मिलेगा एट्टी रुपीज, इसका फाइव परसेंट वो अमाउंट हो गया वन सिक्स एट जीरो। अब इसका आगे फाइव परसेंट मिलेगा, तो इसका फाइव परसेंट आगे निकालेंगे तो एटी फोर आएगा। मतलब पहले एटी इंटरेस्ट मिला, फिर इसका आगे फाइव परसेंट मिलेगा एटी फोर, तो अब इतना मिला, पहले इतना मिला, टोटल इंटरेस्ट ऐड कर लो वन सिक्सटी फोर आ गया, eighty plus eighty four, that's it. ये मेरा क्वेश्चन था। तो स्टूडेंट्स अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं असाइनमेंट के लिए, इसका जो आंसर है वो आपने बताना है। चलिए ये क्वेश्चन हम ट्राई करते हैं, जो इससे अगला वाला है, ये वाला क्वेश्चन, इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। इसका क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, राइट। ये वोट वाला क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है, दो कंटेस्टेंट है, इनके बीच में इलेक्शन होता है, अस्सी परसेंट लोगों ने ही वहां पे वोट दिए हैं, मतलब उसी पे फैसला होगा, अस्सी परसेंट ने वोट कास्ट किया है। और ए जो है यहाँ पे पहले जीत जाता था by four hundred votes, A wins by four hundred, इतने से वो जीता है। अगर ए को अगर ए को दस परसेंट वोट कम मिलते हैं, अगली बार अगर ऐसा हो जाए कि ए को दस परसेंट कम मिले तो टाई हो जाएगा। तो आपको बताना है कितने रजिस्टर्ड वोटर हैं वहां पे, टोटल कितने थे वो आपको बताना है। सो, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में बताना है, और अगर आपको इसका डिटेल आंसर चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, मैथ्स बाय करण सरदाना। तो चलिए ये है हमारा एक बीच में क्वेश्चन था, इसे देखते हैं। पेपर में ना ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं कि आप पूरा सेट सॉल्व करिए, केसलेट हो गया एक तरह से, केसलेट डीआई एक तरह से, और उसमें आपको कुछ क्वेश्चन दे दिए इसी के ऊपर वन टू थ्री, और उसको आप कंपेयर करेंगे तीनों क्वांटिटी में कौन ग्रेटर है, फर्स्ट का सेकंड से और सेकंड का थर्ड से क्या रिलेशन बन रहा है। तो यहाँ पे क्या डेटा दिया हुआ है देखिए, 900 स्टूडेंट्स हैं एक स्कूल में जिसमें बॉयज और गर्ल्स का रेशो दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे चार सेक्शन है, फोर हाउसेज हैं, पी क्यू आर एस। तो आपको उन चारों में बच्चे बताने होंगे कितने कितने हैं। सॉरी, नाउ थर्टी परसेंट जो है टोटल नंबर का वो आर में है, टोटल में से थर्टी परसेंट आर में है। ऐसे ही आगे भी डेटा दिया हुआ है बॉयज और गर्ल्स का, राइट। तो अल्टीमेटली आपको एक टेबल बनानी पड़ेगी यहाँ पे, पी क्यू आर और एस। इसके अंदर आपको क्या क्या चाहिए होगा, आपको चाहिए होगा बॉयज, गर्ल्स, टोटल, और यहां भी सबका टोटल, ठीक है। टोटल कितने हैं, 900 टोटल बच्चे, वो 8 और 7 में है। जब 900 को आप 8 और 7 में डिवाइड करेंगे, 8 और 7 15 होता है, आपको 900 करना है तो इंटू सिक्सटी कर दीजिए, इंटू सिक्सटी दोनों को करिए तो 480 और 420 आपकी वैल्यू आ गई जब आपने ये वैल्यू एट रेशो सेवन में डिवाइड की। जैसे ये तीनों आए हैं, ये हमें सबके लिए निकालने हैं, फिर हम इन क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे जो हमसे पूछा गया है। डाटा तो निकालना पड़ेगा, सॉरी। तो आगे हमसे क्या पूछा है, दिया हुआ है थर्टी परसेंट जो है वो आर में है, थर्टी परसेंट टोटल के आर में है। टोटल का थर्टी परसेंट निकालिए, अगर हम टोटल का थर्टी परसेंट निकालते हैं तो ये कितना होगा, टू सेवेंटी। ये आर के टोटल आ गए, पहली लाइन कर ली हमने। फिर दिया हुआ है twenty five percent of total girls are in P. Girls जो है उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब वन फोर्थ वो पी में है, तो इसको फोर से डिवाइड कर दिया, वन जीरो फाइव आ गया। सिंपल है। इसके बाद आगे क्या दिया हमें, respective ratio of boys and girls is in R is five ratio four. Data निकलता जाएगा। देखो ये एक ही क्वेश्चन है, लेंथी कितना है, ठीक है। बॉयज और गर्ल्स का जो आपका रेशो है पी में वो आपको कितना दिया है, फाइव रेशो फोर। सॉरी किसका है ये, आर का है। आर का जो है ये 270 हमें पता था, इसे फाइव रेशो फोर में बनाइए। फाइव और फोर का टोटल होता है नाइन, नाइन को अगर 270 करना है तो इंटू थर्टी करना पड़ेगा, तो five into thirty one fifty, four into thirty one twenty हो गया। आगे क्या दिया है पढ़ते हैं, number of girls in S is twenty percent less than that of R. जो गर्ल्स है ना एस में, वो आर से 20% कम है। अगर किसी में से 20% कम है तो उसका 80% रह गया, 100 में से कम करे 20, तो इसका 80% निकाल दो, 96 आ गई। अब एक चीज आपको समझनी है, देखिए ये चार आइटम है, चारों का टोटल अगर आपको पता हो और उसमें से तीन निकल जाए तो चौथा तो अपने आप बता सकते हैं ना, ये आपको खुद समझना है, राइट। नेक्स्ट आपको क्या दिया है, number of boys in P is 20% more than number of girls in P. तो जो P के बॉयज है ना वो गर्ल्स से 20% ज्यादा है, 20% मतलब वन बाई फाइव, इसका वन बाई फाइव ट्वेंटी वन आएगा, ज्यादा है तो ये वन टू सिक्स आ गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, अब आपको एक चीज और दी हुई है लास्ट में, बॉयज जो क्यू में है वो 25% ज्यादा है गर्ल्स एस से। गर्ल्स के जो एस हैं, एस के जो गर्ल्स हैं इससे 25% ज्यादा है क्यू के बॉयज, इसका वन फोर्थ ऐड करिए 24, ये 120 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ भी तीन आइटम है, चारों का टोटल पता है, यहाँ भी तीन आइटम है और चारों का टोटल पता है, तो ये जो मिसिंग वाली चीज है ना ये आप बड़े आराम से निकाल लेंगे, ठीक है। निकालिएगा, ये शायद 84 आ जाएगा और ये शायद माइनस करके इसमें से 99 आ जाएगा। निकल गया। अब पहला क्वेश्चन क्या है, girls in P is what percent of boys in R. तो गर्ल्स इन पी ये है is what percent of boys in R. तो जब भी ऐसा है first is what percent of second, ये what percent वाली चीज हमेशा नीचे आती है, तो ये बन जाएगा 105 अपॉन 150 इंटू 100, तो ये पूरा पूरा 70 पे कैंसिल हो जाएगा, 15 सेवन जा ये होता है 105। तो पहली क्वांटिटी का आंसर आ गया 70, ऐसे ही दूसरा तीसरा निकल जाएंगे। तो एस के जो टोटल है is what percent of total in R, S के जो टोटल है वो 180 है, आर के टोटल 270 है, ये डिवाइड करिए 180 बाय 270, ये टू थर्ड आ रहा है, टू थर्ड होता है आपका 66% इंटू 100 करेंगे तो 66% आ जाएगा। आगे क्या बोला है, बॉयज जो एस में है is what percent of boys in Q. ध्यान ये रखना है what percent of जब आता है तो वो नीचे लिखना है। एस के जो बॉयज हैं ये क्यू के बॉयज का कितना है, तो 84 is what percent of 120, ये आ गया आपके पास 70। तो मेरे पास पहले का आंसर 70 है, दूसरे का 66 है, तीसरे का फिर से 70 है शायद। तो पहला वाला ग्रेटर है सेकंड से और सेकंड वाला थर्ड से लेस है, इसलिए मेरा आंसर हो जाएगा शायद बी वाला। First is greater than second, second is less than third. ये क्वेश्चन था जिसमें आपको एक टेबल बनाना था, सारी वैल्यूज निकाल के तीन क्वांटिटी सॉल्व करनी थी, उन्हें आपस में कंपेयर करना था। तो आप समझ सकते हैं क्वेश्चन किस तरह के आते हैं और ये क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका आंसर आपको बताना है। राइट स्टूडेंट्स, RBI grade B की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। एग्जाम अगले तीन से चार महीने में कभी भी हो सकता है, मई जून के अंदर। कोई भी ग्रेजुएट इसे अप्लाई कर सकता है। सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, अगर मास्टर में फिफ्टी फाइव है तो भी अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट होती है इक्कीस से तीस और बहुत ही बढ़िया पैकेज आपको मिलता है। रेगुलेटरी का सबसे बढ़िया जॉब है यहाँ पे। फेज़ वन में मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीए आता है। फेज़ टू में ESI, finance, ethics, management, descriptive English आता है और फाइनल राउंड होता है इंटरव्यू। आपको इंडिया के बेस्ट फैकल्टी यहाँ पे गाइड करेंगे फॉर वेरियस सब्जेक्ट्स, राइट। तो स्टूडेंट्स, क्लास का फीडबैक भी आप देख सकते हैं। हर क्लास के लिए ऐसा ही फीडबैक स्टूडेंट्स हमें देते हैं। क्लास उन्हें बहुत अच्छी लग रही है, आप भी इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, मैथ्स बाय करण सरदाना। और लीप ईयर सेल ख़त्म हो रही है 29 फेब को, ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा। कूपन कोड यूज़ करिएगा KSLIVE और आप ये बैच फाइव फोर डबल नाइन में ले सकते हैं। किसी भी और कोर्स को लेना चाहे तब भी आप ये कूपन कोड लगा सकते हैं, आपको बेस्ट discount मिलेगा। राइट स्टूडेंट्स, सो तैयारी करते रहिए, सीरीज़ देखते रहिए और आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा। So all the very best.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।